दोस्तों आज मैं आपको ककड़ी खाने के कुछ फायदे बताऊंगा तो वीडियो को अंतक जरूर देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों गर्मी के मौसम में ककड़ी का सेवन स्वास्त के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है क्योंकि गर्मी के मौसम में धूप और लू के वज़े से अक्सर लोगों को डियाइडरेशन की शिकायत होने लगती है लेकिन अगर आप ककड़ी का सेवन करते हैं तो इससे आपका शरीर हाइडरेट रहता है साथी साथ शरीर में एनरजी भी बनी रहती है क्योंकि ककड़ी में 90 प्रतिशत पानी होता है ककड़ी का सेवन करने से शरीर को ठंडक मिलती है क्योंकि ककड़ी की तासीर ठंडी होती है ककड़ी का सिवन करने से कई बिमारियां भी दूर होती हैं क्योंकि ककड़ी में विटामिन A, विटामिन C, विटामिन K, प्रोटेशियम, फाइबर जैसे कई पोशक्तत्तोय पाये जाते हैं जोकी स्वास्त के लिहास से काफी लाबदायक साबित होते हैं तो आईए जानते हैं ककड़ी खाने के क्या-क्या फायदे होते हैं दोस्तों ककड़ी का सेवन वजन कम करने में काफी मददगार साबित होता है क्योंकि ककड़ी में फाइबर के अच्छी मात्रा पाई जाती है साथी साथ इसमें कैलोरी की भी काफी कम मात्रा पाई जाती है इसलिए इसका सेवन करने से वजन असानी से कम होता है ककड़ी का सेवन blood pressure वाले मरीजों के लिए काफी फाइदेमंद माना जाता है क्योंकि ककड़ी में potassium के अच्छी मात्रा पाई जाती है इसलिए इसका सेवन करने से blood pressure कंट्रोल में रहता है दोस्तों ककड़ी का सेवन हड़ियों के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है क्योंकि ककड़ी में विटामिन के मवजूद होता है जो कि हड़ियों को मजबुत बनाने में मददगार साबित होते हैं जिसकी वज़े से टे हाइड्रेशन की शिकायत भी हो जाती है। लेकिन अगर आप रोचाना ककड़ी का सेवन करते हैं तो इससे शरीर में पानी की कमी दूर होती है। ककड़ी विटामिन से भरपूर होता है। इसलिए इसका सेवन इसकिन के लिए काफी फायदिमंद माना जाता है। ककड़ी का सेवन करने से आपका सेवन हेल्दी रहता है। दोस्तों ककड़ी का सेवन रात में भूल कर भी नहीं करना चाहिए। रात में ककड़ी का सिवन करने से आपके स्वास्त पर बुर आसर पड़ता है।